नमस्कार, मैं डॉक्टर आशा आज आपको बताने वाली हूँ हिचकी के बारे में, हिक्का के बारे में, जिनको लगातार हिचकी है और हिचकी की वजह से वो बड़े परेशान होते हैं। तो ऐसा पेशेंट जिसको लगातार हिचकी है किसी भी कारण की वजह से आ, कारण आयुर्वेद की भाषा में इसे ऊर्ध्वात भी माना जाता है इसका कारण तो उसमें क्या करना चाहिए? तो एक पेशेंट था ऐसा ही तो मैंने उसमें ये प्रयोग करके देखा था और इसके सफल परिणाम हुए थे कि एक टमाटर लिया और टमाटर के अंदर का जो पार्ट था उसको, उसके कवर को हटाया और उस टमाटर के अंदर का जो पार्ट था, जैसे बीज वगैरह होते हैं, उन सबको हटा दिया। छोटा टमाटर था और उसमें कम से कम दो चुटकी की मात्रा में तवे पर घी में हींग को भूना, एक चम्मच घी में दो चुटकी हींग को भूना, असली हींग को, जिसकी खुशबू काफ़ी अच्छी होती है, जो कृमिघ्न भी होती है और वायुनाशक भी होती है। तो उसको भूना और उस टमाटर में रखा। काली सी पड़ जाती है वो हींग घी में भूनने के बाद और उसको घी समेत उस टमाटर जो खाली था, बीज रहित था, उसमें भरा और जो पेशेंट था जिसको हिचकी आ रही थी उसको भूखे पेट यानी एम्प्टी स्टमक उसको खिलाया। तीन दिन हमने ये प्रयोग लगातार किया और उसकी हिचकी बंद हो गई थी और काफ़ी अच्छा मतलब इसका रिज़ल्ट रहा। तो यदि आप में से किसी को भी हिचकी की कोई समस्या है तो आप इसे आजमा कर देख सकते हैं।